ओम नमः शिवाय, जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। शनि के वक्री होने का प्रभाव सभी राशियों पर पड़ता है। इस दिन राशि के अनुसार दान करें, शनि के ग्रह के दुष्प्रभाव को कम कर सकते हैं। जीवन में सुख और समृद्धि, सम्मान की प्राप्ति होती है। साथ ही साथ ज्योतिष शास्त्र में शनि को बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। शनिदेव आगामी 17 जून को कुंभ राशि में वक्री हो चुके हैं और शनि वक्री होने की स्थिति में वक्रतुंड भी कहा जाता है। यह एक ज्योतिष की घटना है। जब ग्रह शनि अपने नियमित गति से पिछली या अगली दिशा की ओर जाते हैं तो इसे शनि का वक्री अवस्था माना जाता है। शनि की यह वक्री चाल आने वाले 5 महीनों तक रहने वाली है। ज्योतिष शास्त्र में शनि की जगह अगर वक्री होती है और वक्री अवधि होती है तो बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। आमतौर पर शनि किसी वक्री स्थिति को अच्छा नहीं माना जाता है, लेकिन शनि वक्री के समय दोनों को धैर्य रखना, लोगों को धैर्य रखने की आवश्यकता है। संयमित रहने और दान दक्षिणा देने की सलाह दी जाती है। माना जाता है कि इसमें शनि के दुष्प्रभाव को कम किया जाइए जा सकता है। आइए जानते हैं कि शनि के वक्री होने से आपकी राशि पर क्या-क्या प्रभाव पड़ सकते हैं, आपकी राशि में कौन सी चीजें हो सकती है, उस पर विशेष आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। जब कभी भी शनि वक्री होता है तो व्यक्ति की मति भ्रष्ट हो जाती है। मति भ्रष्ट होने से मतलब है उसका बुद्धि, विवेक, छल, कपट और उसके मन में नकारात्मकता चारों ओर से उसे घेर लेती है और वही नकारात्मकता उसे गलत कार्य करवाती है। इसलिए जितना हो सके उतना अपनी बुद्धि और वाणी पर आपको बहुत अंकुश रखने की आवश्यकता है। ज्यादा सोचना नहीं है, ज्यादा समझना नहीं है, शांत रहना है और कुछ भी चीजें हो जाए ओवर थिंक नहीं करना है। आप जितना सोचोगे, जितना ओवर थिंक करोगे, उतनी आपकी परेशानियां शनि बढ़ाने वाला है। दूसरी गलती यहां पर होगी शनि के द्वारा। शनि बेफिजुल के विवादों में हमें घसीट कर ले जाएगा, चाहे वो कानूनी हो, चाहे वो पारिवारिक हो, तो कोई भी विवादित स्थितियां किसी भी अच्छे संबंध में शनि क्रिएट करवा देगा। जब वक्री होगा तो जो चीजें अच्छी है उसमें उल्टी चाल होकर वो चीजें खराब होगी, जो चीजें खराब है वो अच्छी होगी। तो हमें जो अच्छी चीजें हैं उन्हें अच्छा रखने के लिए थोड़ा सा एफर्ट लगाना होगा। जो खराब है वो अच्छी होगी तो वो तो हमारे लिए फायदा ही है, लेकिन जो अच्छी चीजें अगर वो खराब होगी तो नुकसान है। तो इसलिए किसी भी चीज को बहुत हल्के में नहीं लेना है, ये बात हमेशा याद रखना। साथ ही साथ बुद्धि और वाणी पर जैसे मैंने आपको कहा कि बहुत विराम रखने की आवश्यकता है, अपने संबंधों को बहुत संभाल कर रखने की आवश्यकता है। बेफिजुल के विवादों में, कोर्ट कचहरी, जितनी सारी विवाद है इनसे बचकर रहना है, क्योंकि शनि यह साजिशें करेगा और आपको उधर धकेलेगा। नौकरी बदलना चाहते, स्थान बदलना चाहते, परिवर्तन करना चाहते, थोड़ा सा वेट एंड वॉच करें। अभी 10 दिन 15 दिन, उसके बाद आप एक निर्णय लेकर जा सकते हैं, लेकिन अभी तुरंत चीजें ना करें। इसके साथ ही साथ दोस्तों, औचक से आकस्मिक चीजें आपके सामने आएगी सडन, इसलिए पैसे सेविंग करके रखें, चीजों को लेकर व्यवहार अपने बनाकर रखें, क्योंकि कब कोई काम आ जाएगा इसके बारे में न आप आप भी अनुमान नहीं लगा सकते। इसलिए बहुत खुद को बहुत ज्यादा अवेयर रखने की आवश्यकता है। इस पूरी स्थिति से डरने की आवश्यकता नहीं है। जो जो बातें मैंने आपके साथ बता रहा हूं, ये बातें केवल आपको अवेयर करने के लिए। उपाय आपको ये नियमित करना ही पड़ेंगे। सबसे पहले पीपल को जल नियमित देना पड़ेगा।
हो सके तो पीपल के पौधे पेड़ लगाएं अभी, क्योंकि ये भी बारिश का मौका भी आने, मौसम भी आने वाला है, तो उससे भी तो कम से कम पांच पीपल के पेड़ पौधे लगाएं और उन्हें पाले पोसे बड़ा करने की कोशिश करें। ऐसा नहीं लगा दिया और भूल गए। तीसरा है हनुमान चालीसा का नियमित पाठ करें। चौथा है शनि की गुप्त जो पूजा होती है वो जरूर कराएं। आप अगर हमसे करवाना चाहते हैं, स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं, वो जरूर कराएं, उससे आपको बहुत फायदा होगा। इसके साथ साथ अपने गुरु मंत्र का जाप करें, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें और जो जो बातें मैंने आपको साझा की उन पर विशेष रूप से आपको ध्यान देने की आवश्यकता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो।